हेलो फ्रेंज आज इस ट्रिटोरियर में हम देखेंगे मार्क सॉफ्टर का एक बहुत ही यूनीक एडवांस ओप्षिन जिसका नाम है डूस सबसे पहले हम यह समझते हैं कि डूस ओप्षिन क्या है और यह किस तरीके से आपके लिए यूस्फुल है जैसे कि आपने औरेडी बहुत सारी प्रेस्क्रिप्षिन देखी होगी तो अगर आपने कभी नोटस किया हो तो हर प्रेस्क्रिप्षिन में डॉक्टर मेडिसन के साथ साथ उसकी डोजस भी मेंचिन करता है means कि कौन सी मेडिसन आपको किस टाइम पे लेनी है और कितनी कौंटिटी में लेनी है means कि कई मैं आपने देखा होगा कि medicine के नीचे doctor mention करता है कि यह tablet आपको morning में लेनी है, night में लेनी है, एक tablet लेनी है, दो लेनी है, यह आपको ordinary days में लेनी है, week days में लेनी है, तो इस तरीके से जो है doctors हर एक medicine के साथ उसके doses भी mention करता है साथी साथ अगर आपने कभी notice किया हो, तो कुछ medicines में कुछ special remarks भी दिये जाते हैं, like कि यह जो medicine है वो pregnant ladies को नहीं देनी है, या 6 साल से कम बच्चे को नहीं देनी है, या फिर कुछ medicines ऐसी दी जाती हैं साथ में कि यह तभी खानी है, अगर pain हो या fever हो यह दवाई तभी लेनी है तो इस तरीकी के remarks भी आपने देखे होंगे, तो इस तरीकी के remarks और doses जो कि doctors manually prescription में write करके देते हैं, इसके अलावा अगर आपने कभी optical shop में visit किया हो, तो आपने notice किया होगा, कि हर एक lens यह specs में कुछ measurements होती हैं, like spherical, cylindrical, axis, prism, और यह measurements depend करती हैं आपकी eyesight पे, means कि optical shop में भी doctors हमेशा आपके prescription में आपके eyes की या आपके lens की measurement हमेशा आपको manually write करके provide करते हैं, लेकिन अगर आप marks software यूज करते हैं, तो यह remarks, यह doses, यह measurements आपको manually prescription में write करनी की ज़रुरत नहीं हैं, आप simply at the time of willing हर एक medicine में, हर एक medicine के according, field open करा सकते हैं, उसके measurements, remarks या doses mention कर सकते हैं, और साथ ही साथ आप उससे bill में means invoice में print भी करा सकते हैं, means कि आपको यह work अब manually करने की ज़रुरत नहीं है, अब simply mark software के through, यह सारी measurements feed कर सकते हैं, और invoice में print करा सकते हैं, so friends, आईए देखते हैं, कि आप किस तरीके से, से mark software में implement कर सकते हैं, mark software में सबसे पहले, आपको control room की से, doors option enable करना होगा, जिसके आप master's में चाह सकते हैं, mark setup and then control room, search in all में आप search करेंगे dose, dose सर्च करते हैं आप देखेंगे, आपके पास एक option available है, ask separate remark for optical, medicine, remark billing, means कि आप एक separate remark open कराना चाहते हैं, at the time of billing, optical के लिए, medicines के लिए and remark के लिए, तो इस option को enable करने के लिए आप one select करेंगे, enter press करेंगे, save changes, yes, so अब अगर आप master's में जाते हैं, inventory master में जाएंगे, यहां से आप जबी भी कोई new item create करेंगे, या existing item अगर आप modify भी करते हैं, तो modify करने के बाद आप दिखेंगे कि आपके item master में एक new field open हो जाती है, item type, अगर आप space bar press करेंगे, तो आप देखेंगे, यहां आपके पास 3 options available है, अब यह जो आपका item या product है, अगर वो एक medicine है, means कि आप इसमें doses refine करना चाहते हैं, कि morning में लेनी है, evening में लेनी है, आप इसमें doses refine करते हैं, तो आप इसमें medicine select कर सकते हैं, ज़िए आप इस item को save करेंगे, तो आप देखेंगे, इस तरयीकी doses window आपके पास open हो जाती है, अब अगर आप यहीं पे कोई by default doses mention करना चाहते हैं, तो आप यहां पे by default doses mention कर सकते हैं, कोई remark mention करना चाहते हैं तो आप यही पर remark भी mention कर सकते हैं इसके लावा अब अगर हम एक optical lens लेते हैं जो आप देखेंगे F3 प्रेस करेंगे तो यहां आप देखेंगे यहां भी आपके पास option अबलेबल है item type आप simply space bar प्रेस करेंगे, optical select करेंगे, product save करेंगे तो अब आप यहां पर देखेंगे कि आपके optical की field यहां पर open हो गई है means जो जो measurements आप optical में feed करते हैं वो fields यहां पर open हो गई है so अब अगर आप यहां पर by default कुछ feed करना चाहते हैं, details तो आप यहां पर feed कर सकते हैं otherwise आप इससे skip कर सकते हैं अब हम एक next example लेते हैं anti-depression medicine अब इससे F3 प्रेस करेंगे तो यहां आप देखेंगे, item type remark आप यहां पर print करा सकते हैं save करेंगे product तो यहां आपके पस remark window पन हो गई है now for example, यहां पर हम remark feed करना चाहते हैं don't take more than two tablets in a day means कि जो anti-depression की medicine है means कि जो anti-depression की tablet है वो आप एक दिन में दो से ज़्यादा ना ले या इसके अलावब अगर आप print कराना चाहते हैं कि बिना medical prescription के यह medicine ना ले तो इस तरीके की remarks भी आप अपने item में feed कर सकते हैं तो इस तरीके से आप item master में define कर सकते हैं कि आपका जो product है वो medicine है optical है या आप उसमें को remark feed करना चाहते हैं तो friends आईए एक build generate करके देखते हैं इसका effect अभी हम लेते हैं सबसे पहले optical lens quantity define करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ के पास measurements एक window open हो गई है जहां जो आपने product select किया है lens आप उसकी measurements यहाँ पर define कर सकते हैं for example 1.50 है right का spherical और minus 0.75 cylindrical axis है right का 135 prism और base अभी कुछ नहीं है इससे तरीके से हम left eye की measurements यहाँ पर define करेंगे तो friends इस तरीके से हमने एक optical lens की measurements यहाँ पर define किया हैं इसके साथ अगर आपको remark यहाँ पर define करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर remarks पर define कर सकते हैं simply end key प्रेस करेंगे simply आप build save करेंगे enter प्रेस करेंगे अब अगर आप अपने build का print preview देखते हैं F प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कि यहाँ आपके product के साथ-साथ इसकी measurements जो अभी हमने define की हैं इसके details भी यहाँ बेल में automatically print हो गई हैं तो इस तरीके से हमने देखा एक optical का example अब हम लेते हैं remark जैसे कि अभी हमने item master में anti-depression में remark feed किया था तो अब हम देखते हैं कि वो billing के time पर print होती हैं या नहीं तो यह आप देख सकते हैं जैसी हमने quantity define करने के बाद enter press किया है तो यहां remark में software ने automatically remark load कर लिया है जो कि हमने item master में define किया था लेकिन in case अगर आप यहाँ पर कोई modification करना चाहते हैं तो आप manually modification भी कर सकते हैं enter press करेंगे same bill save करेंगे print preview देखेंगे तो यहीं आप देखेंगे कि आपके bill में product के साथ साथ उसका remark भी यहाँ पर print हो गया है तो इस तरीके से आप at the time of billing हर एक medicine में medicine wise उसके details feed कर सकते हैं और उसे invoice में print भी करा सकते हैं अब हम देखते हैं कि आप at the time of billing medicine के doses किस तरीके से define कर सकते हैं simply item master में अगर हमने item type medicine define किया है तभी आपके doses के option open होते हैं तो अभी हम एक prescription मनाते हैं यहाँ से हम एक tablet लेते हैं citrazen enter press करेंगे यहाँ quantity define करेंगे माली जो 7 quantity MRP आप यहाँ पर define कर सकते हैं यह देखें citrazen tablet इस item master में हमने item type medicine select किया था तो यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर doses का option open हो जाता है यहाँ पर आप doses define कर सकते हैं for example कि morning में एक dose लेनी है, afternoon में नहीं लेनी है evening में भी नहीं लेनी है और फिर night में लेनी है इसके साथ ही अगर आप कोई special remark यहाँ पर देना चाहते है medicine related तो आप यहाँ पर medicine remark भी feed कर सकते हैं इसी तरीके से हम next item लेते हैं यहाँ आप quantity define करेंगे 14 मान लीजे अब यहाँ पर आप same देखेंगे window open होती है doses के लिए मान लीजे afternoon में लेनी है one quantity और evening में भी लेनी है egg enterprise करेंगे simple इसी तरीके से हम next लेते हैं एक syrup लेते हैं quantity define करेंगे और यहाँ आप define कर सकते हैं मान लीजे यह लेनी है night में 20 ml तो आप यहाँ पर इस तरीके से define कर सकते हैं इसी तरीके से next एक और item लेते हैं combi flame यहाँ quantity define करेंगे अब यहाँ पर मान लीजे मुझे define करना है कि यह tablet आपको तभी लेनी है जब pain हो तो यहाँ पर लिख सकते हैं आप define कर सकते हैं needed one tablet if pain means कि अगर pain होता है तो सर्फ एक tablet ही आपको लेनी है अब आप यहाँ पर remark इस तरीके से यहाँ पर feed कर सकते हैं यहाँ एक और item लेते हैं असी lock मान लीजे इसकी quantity है दो और यह लेनी है आपको afternoon में एक tablet on alternate days यह अगर आपको weekly लेनी है तो आप weekly यहाँ पर define कर सकते हैं कि one in a week या weekly days तो इस तरीके से आप हर एक medicine के doses define कर सकते हैं और अगर को special remark है तो आप remark भी define कर सकते हैं simply end की press करके अगर आप अपना bill save करते हैं F की press करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे कि आपके bill में print हो गई है कि कौन सी medicine आपको कब कब लेनी है यहाँ आप देख सकते हैं जहाँ आपने remark define किया है वहाँ आपके remark भी यहाँ पर print हो जाता है यहाँ आप देख सकते हैं so friends ऐस तरीके से आप mark software में किसी भी medicine के उसके type के according उसके details feed कर सकते हैं means कि अगर आपका product optical related है तो आप optical की measurements refine कर सकते हैं अगर आपकी medicine है तो आप उसके doses refine कर सकते हैं और अगर आप किसी item में कुछ special remark feed करना चाहते हैं तो आप special remark भी feed कर सकते हैं और साथी साथ आप उससे अपने invoice में print भी करा सकते हैं Thank you